Hello guys and welcome back to this video. तो गाइस अब इस वीडियो में हम वेरिएबल्स को एक्चुअली में स्टडी करेंगे। तो जैसे कि अभी हमने पिछले वीडियो में अपने ए का यूज किया था, तो बहुत सारे मेरे को कमेंट आ रहे थे कि सर ये जो ए है ये एक्चुअली में वेरिएबल है, तो इसका आप कंप्लीट वीडियो बना सकते हो। तो अब इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीटली वेरिएबल्स के बारे में एक्सप्लेन करूंगा। अलॉन्ग विद दैट आपको मैं तीन चार वीडियोस में एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरीके की डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होती हैं वेरिएबल्स की। तो जो वेरिएबल की टाइप्स होती है वो एक्चुअली में डेटा टाइप पे डिपेंड करती हैं। तो वेरिएबल्स की गाइस मेनली दो ही टाइप होती है, लोकल वेरिएबल और ग्लोबल वेरिएबल वैसे तो, बट मैं आपको थोड़ा बहुत और एक्सप्लेन करूंगा in a deeper way. So let get start with this video. तो सबसे पहले मैं इन जो कोड है इसको डिलीट कर देता हूँ। तो वेरिएबल्स हमें जैसे डिफाइन करने होते हैं तो यहाँ पे मैं कमेंट का यूज करता हूँ। तो लाइक यहाँ पे अगर आप देखें तो कमेंट एक्चुअली में हमारे जो Python में होता है वो हैशटैग से कमेंट्स आते हैं। So this is actually a comment. तो ये कमेंट है, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ लाइक वेरिएबल। तो हमारे इस तरीके से यहाँ पे कमेंट्स होते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे एंटर प्रेस करते हैं और then यहाँ पे मैं अब सबसे पहले एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ। तो ये हमारा होगा ए वेरिएबल। तो यहाँ पे ए वेरिएबल है। अब इसके इक्वल जो भी हम वैल्यू को अनसाइन करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे कर दी 50, तो यहाँ पे ये जो वेरिएबल है ये एक्चुअली में रहेगा हमारा इंटीजर टाइप का। तो यानी ये इंटीजर है, ओके, जो कि शॉर्ट में जो कि हम इंटीजर की जो नोटेशन उसको हम यूज करते हैं लाइक इंट। तो शॉर्ट में हम इंटीजर को इंट कर देते हैं, तो एरो में हटा देता हूँ, तो हमारा इंटीजर हो गया। देन सिमिलरली अगर हम यहाँ पे बी इक्वल टू अगर फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू यहाँ पे डाल देते हैं लाइक 40.0, तो ये एक्चुअली में एक फ्लोटिंग वैल्यू है। तो ये हो गई हमारी फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू, यानी एक जिसमें डेसिमल्स होते हैं। देन इसके साथ हमारे पास एक और अगर हम वैल्यू यहाँ पे क्रिएट करें like c is equal to अगर हम डबल कोट्स से, तो हमारे पास स्ट्रिंग वैल्यू देने के लिए आप डबल कोट्स यूज कर सकते हो लाइक नेम। तो ये एक्चुअली में एक स्ट्रिंग वैल्यू है। तो ये हमारी एक स्ट्रिंग वेरिएबल की वैल्यू है। अब आप इनको अगर प्रिंट करोगे तो लाइक सिंपली आपको यहाँ पे लिखना होगा लाइक प्रिंट फंक्शन, जो कि होगा हमारा ए, एंड देन इनको मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इनको रिप्लेस कर देता हूँ like with the value B, और इनको कर देता हूँ रिप्लेस विद द सी। तो अगर मैं इनको रन करूँ अब, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वही कोरस्पॉन्डिंग वैल्यूज जो हमने असाइन की थी इनको, वो एक्चुअली में प्रिंट हो चुकी हैं। तो ये है गाइस एक्चुअली में वेरिएबल्स जो कि हम Python में यूज करते हैं। तो वेरिएबल्स एक तरीके के कंटेनर्स होते हैं जिनमें हम वैल्यूज को स्टोर करके रख लेते हैं। तो ये एक्चुअली में कंटेनर है, तीनों के तीनों एलोकेट हो चुके हैं inside the memory block of Python. तो Python ने क्या किया, इनसाइड द कंप्यूटर मेमोरी जो कि मेमोरी ब्लॉक्स होते हैं उनमें इनकी वैल्यूज को स्टोर कर दिया। अब जब हमें इन वैल्यूज की जरूरत होगी ड्यूरिंग दी प्रोग्रामिंग, कहीं पर भी अगर हमें इनकी जरूरत होगी हम इन वैल्यूज को कॉल कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए आपको अभी यहाँ पे बिल्कुल बॉटम में जाके वैल्यूज की जरूरत पड़ेगी, लाइक यहाँ पे थोड़ी सी फॉर्म फॉर्मेटिंग गलत हो गई थी, तो मान लीजिए आपको बिल्कुल नीचे जाके वैल्यूज की जरूरत पड़ेगी, यहाँ पे आपको इन वैल्यूज की जरूरत पड़ी वेरिएबल्स की, तो आपने यहाँ पे इनको यूज किया। तो अगर मैं दोबारा से रन करूँ देन आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्वाइस वैल्यूज प्रिंट होंगी। तो यानी ये है कि यहाँ पे आपको मान लीजिए बहुत सारा लॉजिक आपने लिखा और देन उसके बाद आपको फिर से इन वैल्यूज की जरूरत है, तो आप वेरिएबल्स का यूज करते हो। तो इस तरीके से वेरिएबल्स यहाँ पे यूज होते हैं। अब सिमिलरली अगर हम इसी कोड को यहाँ से कॉपी करें, मीन्स इस सारे कोड को यहाँ से कॉपी करते हैं और देन Python कंसोल पे आते हैं और यहाँ पे भी अगर हम पेस्ट करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे वैल्यूज ऑटोमेटिकली सारी की सारी प्रिंट हो चुकी हैं। तो अगर मैं यहाँ पे सी तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सी की वैल्यू आ गई नेम। अगर मैं यहाँ पे बी टाइप करता हूँ तो बी की वैल्यू आ गई 40.0, और अगर ए की वैल्यू करूँ टाइप तो यहाँ पे ए। अब गाइस यहाँ पे इस Python के कंसोल में तो ये वैल्यू एग्जिस्ट करती हैं। अगर मैं इनको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, मीन्स इस Python का जो कंसोल है इसको मैं यहाँ से एक्चुअली में बंद कर देता हूँ, और देन दोबारा से अगर मैं Python का यहाँ पे जो कंसोल है उसको मैं ओपन करता हूँ, लाइक यहाँ पे Python, एंड देन अगर इसको मैं ओपन करता हूँ और अगर मैं यहाँ पे फिर से लाइक जो हमारा वेरिएबल है प्रिंट, अगर उसको मैं करने की कोशिश करूँ प्रिंट, एंड देन यहाँ पे अगर मैं ए का यूज करूँ तो यहाँ पे जो ए वेरिएबल है वो एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं करता, name error, name A is not defined. अब ये इसलिए आ रहा है क्योंकि जो वैल्यू ए है वो हमारी एक्चुअली में डिस्ट्रॉय हो चुकी है। मीन्स जो वेरिएबल ए है वो मेमोरी में अब नहीं रह चुका, कि जैसे ही मैंने Python का यहाँ पे कंसोल बंद किया वैसे ही हमारा जो वेरिएबल है उसकी मेमोरी डिस्ट्रॉय हो गई। यानी जो ये नॉर्मल वेरिएबल्स होते हैं ये सारे नॉर्मल वेरिएबल्स हैं जो कि तब तक एग्जीक्यूट होते हैं जब तक हमारा जो प्रोग्राम है Python का ये रन कर रहा होता है। मीन्स जो Python का ये, ये हमारा कंसोल है रन कर रहा होता है तब तक इन वैल्यूज की एग्जिस्टेंस रहती है। अदरवाइज जैसे हमने ये कंसोल भी बंद किया जो वेरिएबल्स के जितने भी रिसोर्सेज हमारे वो सारे के सारे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो ये होते हैं गाइस नॉर्मल वेरिएबल्स। इसी तरीके से और भी ज्यादा टाइप्स होते हैं, होते हैं स्टैटिक वेरिएबल्स और जो परमानेंट जिनकी वैल्यू स्टोर हो जाती हैं मेमोरी ब्लॉक में, तो वो आने वाले वीडियोस में आपको एक्सप्लेन करूंगा। अभी फिलहाल मैं इस वीडियो का पार्ट 1 जो मैंने वेरिएबल्स का बना रखा है ये सिर्फ मैं पार्ट 1 ही रहने दूंगा, बिकॉज अभी मेरे को फंक्शंस वगैरह भी यूज करने हैं जिसमें आपको ग्लोबल और लोकल का भी स्कोप बताना है, तो उसके लिए फंक्शंस का यूज होगा। तो अभी मैं फंक्शंस को इंट्रोड्यूस नहीं करूंगा क्योंकि अगर अभी से मैंने फंक्शंस को इंट्रोड्यूस कर दिया तो जो टॉपिक्स हैं वो काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगे, क्योंकि फंक्शन थोड़ा सा एडवांस टॉपिक है एज कंपेयर टू जो भी हमें हम स्टडी कर रहे हैं। दैट इज द रीजन कि अभी मैं वेरिएबल्स आपको और भी ज्यादा इन डेप्थ बताऊंगा, but after some time means after some video जब हम फंक्शंस को भी थोड़ा बहुत स्टडी कर लेंगे, थोड़ी बहुत जो हमारी कंट्रोल स्टेटमेंट्स हैं उनको भी स्टडी कर लेंगे और लूप स्टेटमेंट्स को भी, उसके बाद हम फिर फंक्शंस को समझेंगे। देन उसके बाद मैं आपको फिर से वेरिएबल का जो टॉपिक है इसको दोबारा से लेके आऊंगा और आपको मैं और भी ज्यादा जो वेरिएबल्स के टाइप्स हैं उनको एक्सप्लेन करूंगा। सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो काफी ज्यादा हेल्प करेगी to understand the variables in Python. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जरूर इस वीडियो का लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, चैनल अपने गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। So thank you for watching and I will see you in the next video.